मैं विपक्षी दलों से कहूँगा, खेल के नियम बदल गए हैं, आपको अच्छा लगे तो और खराब लगे तो भाई साहब, क्या? या तो अपनी रणनीति बदल लीजिए, वरना टीवी पर बोलने के अलावा कुछ नहीं हाथ आएगा। अब ये सोचकर बोलिए, अगर अमरिंदर को भ्रष्ट बोल रहे हो, बादल को भ्रष्ट बोल रहे हो, तो उनके खिलाफ जाँच तो हो, उनके घर पे छापे तो डाल के दिखाओ, कुछ तो करो। बोले जी वो काम तो फिर अदालत का है, तो आप चुनाव में भाषण क्यों दे रहे थे? फिर तो अदालत ही कर लेती। आप चुनाव में भाषण क्यों दे रहे थे? जेल के सीखचों के भीतर आम आदमी पार्टी ले जाएगी इनको। क्यों जी? अब कह रहे हो हमारा तो काम थोड़ी ना है, गजब करते हो। कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ में कहा हजारों करोड़ का धान का चावल का घोटाला किया है रमन सिंह ने, हम आएँगे तो जेल भेजेंगे इनको। क्या हुआ? क्या हुआ? रमन सिंह तो जेल तो छोड़िए, उनके घर कोई सिपाही नहीं गया, सिपाही नहीं गया, पाँच साल बीत गए। कांग्रेसियों से पूछता हूँ मैं, भाई ऐसा क्यों किया? वो भी कहते सर जाँच करेंगे ना, जाँच देखेंगे। तब तो मंच पर कूद के तखत तोड़े दे रहे थे, ऐसा लग रहा था कि आज आपको वोट दे दें, कल ही रमन सिंह जेल में होंगे। ये धोखाधड़ी बंद कर दीजिए, ठीक है ना। मंच पर तो तखत तोड़े देते हो कि ऐसा लगे कि आज भगवंत को मुख्यमंत्री बनाओ, कल सुखबीर जेल में होंगे, अमरिंदर जेल में होंगे। अब गोल गोल कर रहे, जलेबी बना रहे हो। नहीं, मैं तो कहता हूँ भारतीय जनता पार्टी की जहाँ जहाँ विपक्ष की सरकारें हैं, भारतीय जनता पार्टी के वहाँ वहाँ के पूर्व के मंत्री, मुख्यमंत्री और नेताओं के विरुद्ध अगर आपके पास भ्रष्टाचार के सबूत हैं तो देश के सामने रखिए, मुकदमा दर्ज कराइए, जेल भेजिए। इसमें क्या समस्या है? काय की बहस करने आ रहे हो भाई कि नहीं ऐसा वैसा जाऊँ जाऊँ क्यों? अशोक गहलोत की पार्टी ने कहा ना कि वसुंधरा राजे ने भ्रष्टाचार किया, क्या हुआ वसुंधरा राजे का और क्यों नहीं हुआ? यही तो मैं पूछ रहा हूँ। फिर मुझसे लड़ाई क्यों रत्नाकर भाई की, सिद्धार्थ भाई की? मैं तो ईमानदार बात पूछ रहा हूँ भाई, मैं तो कह रहा हूँ इन लोगों के खिलाफ क्यों नहीं मुकदमा लिखा है आपने? आप ये नहीं इसमें नहीं पढ़ रहे, आप कह रहे अमिताभ जी हमारे खिलाफ न मुकदमा ना लिखे, ये व्यवस्था करा दो। ये व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। ये ये दुरभिसंधि जो है ना, नेक्सस, पॉलिटिकल नेक्सस में इसको बोलता है, ये टूटना चाहिए। ना तो मेरी कहे ना मैं तेरी कहूँ, जनता को लूटते रहो, ये नहीं चलना चाहिए ना। इस स्टालिन की सरकार की ज़िम्मेदारी है कि पूर्व की सरकार में जो भ्रष्टाचार हुए उन जिम्मेदार लोगों को जेल भेजिए, नहीं कि ज़िम्मेदारी। राहुल जी ने कहा था उत्तर प्रदेश में कि हाथी रुपया खाता है, साइकिल पर गुंडे बैठे हैं। क्या उसके क्या हुआ? कुछ तो करना चाहिए ना।
आप किसी को नीच बोल रहे हैं मुख्यमंत्री को, उसके बाद आप ये चाहते हो कि अगर मुकदमा हो जाए तो ये कहा जा रहा है अमिताभ जी बोल देते हैं मंच पे तमाम बातें हो जाती ना जी ना, आप मुझे नीच बोलिए मैं मुकदमा लिखा दूंगा आपके खिलाफ अवमानना का, लिखाना भी चाहिए, क्यों नहीं लिखाऊंगा? आप सब लोग इसी बात की तो लड़ाई लड़ रहे हो कि अरे भैया रहने दो ना, मिल बैठ के कर लें। ये नहीं, ये वैसी बात है कि थाने में आदमी जाता है, कह दरोगा जी अब मुकदमा ना लिखो, कुल्ले दे के निपट लो, बाहर आ जाओ, क्या हजार पांच सौ रुपया ले लो। ये चाहते हो, ऐसी राजनीति चाहते हैं क्या? तो क्यों चाहते हैं? इस बात से चिढ़ क्यों होती है कि राहुल गांधी के स्तर का कोई राजनीतिक व्यक्ति सजा पा जाए? इससे चिढ़ क्यों होती, गुस्सा क्यों आता है? क्या उनको भी सजा? इंदिरा गांधी जेल गई थी भाई, क्यों नहीं जाए जा सकते? नरसिंह राव अदालत में खड़े हुए थे कटघरे में जाके, इंदिरा गांधी जेल गई थी, आपराधिक मामले में जेल गई थी, देश की आजादी के लिए नहीं। आजादी के लिए उनके पिताजी गए थे जेल, नेहरू जी। जब वो जा सकते हैं तो रत्नाकर सिंह जेल क्यों नहीं जा सकते? राहुल गांधी क्यों नहीं जा सकते? या भाजपा के लोग क्यों नहीं जा सकते? या अरविंद केजरीवाल क्यों नहीं जा सकते? मनीष सिसोदिया के जाने में क्या गलती है? आपने लोअर कोर्ट राउज एवेन्यू से लेके हाई कोर्ट तक सत्रह बार जमानत दाखिल की, नहीं हुई जमानत, ये राजनीतिक हो गई बात। आप सुप्रीम कोर्ट में गए हो, अगर सुप्रीम कोर्ट भी मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं देती तो आम आदमी पार्टी क्या मुंह लेके बोलेगी कि हमको गलत फंसा दिया? तब तो आप भी ये कहोगे राहुल गांधी की तरह कि हमारे लिए अलग सुप्रीम कोर्ट बनाओ जिसमें आम आदमी पार्टी के लोगों के मुकदमे चलेंगे केवल। ऐसा तो नहीं होगा ना दोस्त। आप सुप्रीम कोर्ट गए हो ना, हाई कोर्ट तक जमानत नहीं मिली ना सत्येंद्र जैन को ना मनीष जी को। सुप्रीम कोर्ट गए हैं आप, कल परसों आपने फाइल की है, अगर सुप्रीम कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दी जमानत तो क्या कहेंगे फिर, क्या बोलेंगे, क्या तर्क रहेगा आपके पास? फिर आप ये क्या ये कहेंगे कि सौरभ भारद्वाज से पूछ के फैसला करो? ये नहीं होना चाहिए, ये गलत है, ये जनता के प्रति विश्वासघात है। क्यों चिढ़ते हैं आप भाई मुकदमे से, क्यों चिढ़ते हैं? गरीब आदमी के ऊपर दस दस मुकदमे लदे हुए हैं, रो रहा है, चीख रहा है, वहां आपको समझ नहीं आता। अदालतें मुकदमों के बोझ से चरमरा रही हैं, वहां आपको समझ नहीं आता। लेकिन जो खादी पहन रहा है, उस नींबू काट क्लब वाला नेता, उसके खिलाफ मुकदमा हो जाए तो आप सबको लगता है लोकतंत्र खतरे में है। बोले आप क्या कर रहे हो भाई साहब आजकल? बोले हम लोकतंत्र बचा रहे हैं। आप लोकतंत्र नहीं बचा रहे, आप खुद को बचा रहे हैं। आप ये चाहते हो अभी आप राजनेताओं के खिलाफ मुकदमे वापस हो जाए, सबके खिलाफ, लोकतंत्र बहाल हो जाएगा आपकी नजर में। मेरी नजर फर्क है, मैं नेताओं को लोकतंत्र नहीं मानता ना। केवल 150 करोड़ लोग हैं तो लोकतंत्र है। नेता कितने? लाख, दो लाख, चार लाख, पांच लाख, दस लाख। आप लोकतंत्र हैं क्या केवल? तो ये 150 करोड़ लोग क्या क्या है?
नहीं, ये मानकर चलिए, अगर अभद्रता करते हैं तो ज़िम्मेदारी लीजिए या अरविंद जी की तरह से माफ़ी मांग लीजिए, क्या दिक्कत है? उन्होंने दसियों माफ़ी मांगी अब तक, केजरीवाल जी ने दसियों बार माफ़ी मांगी। जेल जाने से बेहतर है माफ़ी मांग लो। राहुल गांधी को इसमें क्या समस्या थी माफ़ी मांग लेते अगर? उन्होंने कहा नहीं, सत्य की विजय होगी, तो ठीक है, सत्य के रास्ते पर चल रहे हैं, फिर नाराज़ क्यों है? आपने ये रास्ता खुद चुना ना कि हम माफ़ी नहीं मांगेंगे, तो गुस्सा क्यों है कांग्रेस? फिर प्रसन्न होना चाहिए, आनंद भाव में रहना चाहिए, रिमझिम सावन बरसे वाला गाना गाना चाहिए, क्योंकि ये रास्ता आपने खुद चुना कि माफ़ी नहीं मांगेंगे। लोअर कोर्ट ने राहुल गांधी से पूछा, सेशन कोर्ट ने राहुल गांधी से पूछा, हाई कोर्ट ने राहुल गांधी से पूछा कि आप माफ़ी मांगेंगे? बोले नहीं, जो कह दिया वो कह दिया, पत्थर की लकीर। तो उन्होंने कहा हम आपको दोष मुक्त नहीं करेंगे। इतनी सी तो बात है, इसमें नाराज़ क्यों हो सब लोग भाई? कांग्रेस क्यों नाराज़ है? मैं तो निवेदन कर रहा हूँ, आपको अवसर दिया था ना कि माफ़ी मांग लीजिए, आपने नहीं मांगा, आपने युद्ध चुना, युद्ध में जाइए। फिर सजा कोई बड़ी चीज़ नहीं, मान ले दो साल जेल में भी राहुल गांधी रह ले तो क्या प्रॉब्लम है? अगर आपने इतना हौसला दिखाया है तो नाराज़गी फिर मत दिखाइए, फिर शहर से जाइए जेल में, क्या दिक्कत क्या है? दो साल जेल में चले जाएँ, आठ साल चुनाव ना लड़े, लालू जी भी तो नहीं लड़े आठ साल चुनाव, इसी मुकदमा इसी तरह के मामले में वो भी गए थे, क्या दिक्कत क्या है? कोई समस्या है? गुस्सा भी हो गए, बोले राहुल गांधी के खिलाफ सजा क्यों भाई, ऐसा क्यों बोलते हो? राहुल गांधी के खिलाफ सजा क्यों नहीं हो सकती? राहुल गांधी के खिलाफ सजा क्यों नहीं हो सकती? कोई इंडियन इंडियन पेनल कोड में कहीं लिखा है कि राहुल गांधी एग्जेम्प्टेड है? ये एयरपोर्ट है क्या कि जहाँ चिट्ठी लिख के चली जाएगी कि ये लोग एग्जेम्प्टेड हैं, इनकी कस्टम जाँच नहीं करो? ये अदालत है मेरे भाई, यहाँ तो राष्ट्रपति और राज्यपाल को भी पद पर रहते हुए ही एग्जेम्पशन है, पद पर हटने के बाद नहीं है, उनको भी मुकदमा का सामना करना पड़ता है। यहाँ मैं नाराज़गी देख रहा हूँ कांग्रेस के मित्रों में, कितना तलखी है, लगता है ईंट सीट बजा देंगे सबकी। किस बात की तलखी है? राहुल जी ने खुद ही रास्ता चुना क्या माफ़ी नहीं मांगेंगे, कोर्ट ने कहा हम सजा सुना देंगे, बोले okay fine tata bye bye, तो टाटा बाय बाय हो गया। अब नाराज़गी क्यों है? किसी से नाराज़गी नहीं होनी चाहिए थी। नाराज़गी तब बनती जब Rahul ji unconditional apology submit करते कोर्ट में और याचिकाकर्ता उनकी माफ़ी नहीं मानता, तो मैं कहता कि चलो ये भी गलत है भाई, मान लेना चाहिए। उन्होंने तो माफी मांगने से साफ़ इनकार कर दिया, कहा राहुल गांधी सावरकर नहीं है जो माफी मांगे। उसी के बाद बवाल हो गया, शरद पवार ने कहा ये मत बोलो, तो बोले अच्छा आगे से नहीं बोलेंगे। क्या बोले नहीं तो महाराष्ट्र में वोट नहीं मिलेगा एक भी। नहीं है, आपने माफी नहीं मांगना चाहते तो जेल जाइए। भाई हमारा चालान हो जाए गाड़ी का, या तो हम चालान भरें और नहीं तो गाड़ी सीज कराएं, यही ना तरीका है। फिर मेरी गाड़ी सीज हो जाए मेरे चालान न भरने के कारण, तो फिर मैं व्यवस्था पर सवाल उठाऊं, ये तो ठीक नहीं ना। राहुल गांधी माफी मांग लेते तो भाजपा होती कांग्रेस होती, उससे क्या मतलब है, बरी हो जाते। उन्होंने माफी नहीं मांगी, उन्होंने क्रांतिकारी रास्ता चुना है अकॉर्डिंग टू कांग्रेस। तो जब राहुल जी क्रांति के रास्ते पे चल रहे हैं तो उन पर फूल बरसाइए और गाना गाइए, बाहरो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है। फिर ये तलखी क्यों है? और मैं अंत में फिर कहूंगा, भारत में ऐसी राजनीति बंद हो जानी चाहिए, हर प्रदेश से, हर जिले से, हर शहर से, हर गांव से, कि नेताओं में आपसी एका हो जाए, न तू मेरी कहे न मैं तेरी कहूं, सब सबकी कहो, जनता का हित उसी में है।